Hello my dear students, myself CA Aditya Sharma. I hope you all must be doing absolutely wonderful. और बेटा मैं आज आ गया हूं आप लोगों के साथ इंटरमीडिएट की प्रिपरेशन को और स्ट्रांग बनाने के लिए और आप लोगों की इंटरमीडिएट की जितनी भी क्वेरीज हैं उन्हें क्लियर करने के लिए। तो बेटा सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे आइकॉनिक प्रोग्राम के बारे में थोड़ी जानकारी प्राप्त करके, उसके बाद हम हमारे सब्जेक्ट मैटर में स्लाइड करेंगे। तो बेटा आइकॉनिक प्रोग्राम बेसिकली क्या है? आइकॉनिक प्रोग्राम बेसिकली एक CA Intermediate कैटेगरी के अंदर फ्लैगशिप प्रोडक्ट है। तो वैसे हर कैटेगरी के अंदर आइकॉनिक फ्लैगशिप प्रोडक्ट रहता है। मैं आज CA Intermediate आइकॉनिक के बारे में आपको बताने वाला हूं। बेटा जब भी आप Unacademy की प्लस क्लासेस लेते हैं तो आप लोगों को नीचे दिए गए सारे फीचर्स मिलते हैं, जैसे लाइव क्लासेस रहते हैं, वीकली टेस्ट रहता है, स्टडी मटेरियल मिलता है, अनलिमिटेड एक्सेस मिलता है और स्ट्रक्चर्ड कोर्स रहता है। ये सारी चीजें तो मिलते हैं, लेकिन आइकॉनिक में आपको और और एडिशनल बेनिफिशियल फीचर्स मिलते हैं, जैसे वन ऑन वन बेसिस पे पर्सनल कोचिंग मिलती है आप लोगों को, मेंटोर्स असाइन रहते हैं और ये मेंटोर्स आपकी मदद करते हैं। जैसे समझिए कभी मुझे आईसीआर रजिस्ट्रेशन करवाने में तकलीफ हो रही हो, मान लो बेटा मुझे कोई सब्जेक्ट में प्रोसीड कैसे करना है ये चीज़ समझ में नहीं आ रही, तो ये सारी चीज़ें आप लोगों को बताएंगे पर्सनल कोच मेंटोर। बेटा one on one doubt clearing session भी होता है यहाँ पर आप लोगों के लिए, जहां पर बेटा आप लोगों के डाउट भी वन ऑन वन बेसिस पे पर्सनलाइज वे में क्लियर करे जाएंगे। तो ये पर्सनल मेंटरिंग मिल रही है, इससे अच्छा और फीचर कुछ हो नहीं सकता और ये इंडिया में और आपको कोई प्रोवाइड कर नहीं सकता इतने बड़े स्केल पे। इवैल्यूएटेड टेस्ट सीरीज यानी रिटर्न टेस्ट सीरीज मिलती है बेटा आप लोगों को। यहाँ पर आप लोगों को पेपर्स मिलेंगे, आप लोगों को सॉल्व करने हैं, हम आपको चेक करके देंगे, सोल्यूशन भी देंगे, डिस्कशन भी करेंगे। Printed book of educator of your choice, जो एडुकेटर्स की आप बुक चाहते हैं वो एडुकेटर की बुक मिलेगी। इंडस्ट्री एक्सपर्ट्स के साथ आपको सेशंस मिलेंगे और एक community building Discord channel. Furthermore बेटा लाइव मेंटरिंग प्लेटफॉर्म जो हमने आइकॉनिक में लॉन्च किया है, इसमें आपको क्या फीचर्स मिलते हैं जरा इसके बारे में भी चर्चा कर लेते हैं। Give your exam prep an extra edge with our live mentoring platform LMP. Experience personalized learning like never before with our seasoned mentor and doubt solver. बेटा यहाँ पर आपके मेंटोर्स भी हैं, डाउट सॉल्वर्स भी हैं। Discuss your doubt, clarify your concept and enhance your exam strategy just a click away. Customize plan बनेगा बेटा, हर बच्चा सेम नहीं रहता, इसीलिए बेटा हर बच्चे के लिए यहाँ पे एक अलग कस्टमाइज प्लान बनाते हैं और हम आपको आर्टिकलशिप में भी गाइड करते हैं। फर्दर इवैल्यूएटेड टेस्ट सीरीज जो लॉन्च हो चुकी है आइकॉनिक Subscription में, बेटा आप यहाँ पे 40%, 80% और 100% ये तीन स्लैब्स के अंदर टेस्ट सीरीज देंगे। ये हो जाने के बाद आपको डिटेल एनालिसिस मिलेगा बेटा आंसर समेत, और इसके बाद एक गाइडेंस सेशन रहेगा मेंटोर के साथ आपके, ठीक है, एक्सपर्ट्स के साथ। फिर बेटा आपको यहाँ पर ना मेरा कोड यूज करना है CA ADITYALIVE. Once you use my code CAADITYALIVE, बेटा आपको स्ट्रेट अवे 10% ऑफ मिल जाएगा आपके Subscription के ऊपर, ठीक है। बेटा अगर मैं आपको बोलूं सिर्फ और सिर्फ CA Intermediate का Subscription लेना है, मेरा पर्सनल रिकमेंडेशन जो रहेगा आपके लिए वो रहेगा बेटा ये 12 मंथ का। Go for 12 month, 38,250 is the pricing और बेटा आपको इस पे स्ट्रेट अवे 10% ऑफ मिल जाएगा। और भी बहुत धमाकेदार ऑफर आने वाले हैं, उनके लिए आप वेट कर सकते हैं, पर कोड हमेशा यही रहेगा CAADITYALIVE। अगर आप फाउंडेशन प्लस इंटरमीडिएट का कॉम्बो लेते हैं बेटा, तो मैं कहूंगा आपके लिए, अ, 12 मंथ की जो ड्यूरेशन है वो सफिशिएंट नहीं है। गो फॉर 24 मंथ बेटा, 66,000। CAADITYALIVE कोड यूज करके आपको स्ट्रेट अवे 10% ऑफ तो मिलेगा ही मिलेगा, लेकिन कुछ धमाकेदार ऑफर भी आते हैं बेटा, आप ये कोड लगाइए, आपको स्ट्रेट अवे ऑफर मिल जाएगा। अगर आपको कोई भी क्वेरी कंसर्न रहे तो आप मुझसे चलते लाइव लेक्चर में Unacademy के प्लेटफॉर्म पर जो मैं लाइव क्लासेस लेता हूँ वहाँ पे आप मुझसे चैट इंटरेक्ट कर सकते हैं और मुझसे कोई भी क्वेरी कंसर्न रहे तो पूछिए, क्लियर कर सकते हैं। सो विद दिस, ये था आइकॉनिक के बारे में। चलिए हम हमारा सेशन स्टार्ट करते हैं। Now is it clear? Okay. So again this session is important. मैं आप लोगों को MM Approach पूरा कवर करवाने वाला हूँ। So this is going to be a detailed session. ये ऐसा नहीं है कि एक छोटा सा पार्ट कोई मैं कवर करवा रहा हूँ, पूरा का पूरा सेशन कवर करवा रहा हूँ। आप इसे एक लेक्चर ही कंसिडर करिए, रिविजन ना समझते हुए। क्लियर है? All good? चलिए ओके बेटा, तो मैं थोड़ा डिटेल में आपको पढ़ाऊंगा इसके बारे में और फिर बीच-बीच में आपकी क्वेरीज भी लेता रहूंगा। तो first of all let's try to understand what is NI approach. हम पहले एनआई अप्रोच को समझेंगे, that is net income approach. Net income approach मैं शॉर्ट में बताऊंगा क्योंकि इट इज क्वाइट सिंपल। बेटा पहला अप्रोच है नेट इनकम अप्रोच। ये कोई सीरीज नहीं है, ये एब्स्ट्रैक्ट लेक्चर है बीच का एक। कुछ स्टूडेंट्स को तकलीफ जा रही थी इसके अंदर, कुछ स्टूडेंट्स को रेशियो के चैप्टर में तकलीफ जा रही है, तो मैं वो कवर करवाऊंगा इस तरीके से। तो NI approach, net income approach के बारे में बात करते हैं। बेटा नेट इनकम अप्रोच क्या बोलता है कि भैया अगर आपकी एक कंपनी है जो एनआई अप्रोच फॉलो करती है तो उसे कुछ अजम्पशंस फॉलो करने पड़ेंगे। अब वो अजम्पशंस क्या है कि भैया आपकी कंपनी में केडी होगा कॉस्ट ऑफ डेट, केई होगा कॉस्ट ऑफ इक्विटी, ठीक है, और यहां पर डेट और इक्विटी यही दो सोर्स ऑफ फाइनेंस है, ये अजम्पशंस है इसके। Debt and equity are the only two sources of finance.
I repeat, net income approach क्या बोलता है कि भैया आपके पास डेट और इक्विटी ये दो सोर्स ऑफ फाइनेंस है। यहां पर KD denotes cost of debt, KE denotes cost of equity and cost of debt is always less than cost of equity. देखो हमने प्रूव भी किया है कई बार, हमने देखा भी है, इसके पीछे लॉजिक भी है, रीजंस भी है, पर हमने फिर भी इसको कॉन्क्रीट बनाने के लिए, एकदम सॉलिड बनाने के लिए अजम्पशन में ले लिया कि आपको मान के ही चलना पड़ेगा कि कोई भी एक्सट्रीम रिमोट सिनेरियो में भी cost of debt should not be more than cost of equity. अगर ये सारी चीजें और भी दो तीन है कि टैक्स एग्जिस्ट नहीं करते, पर यार ये लोग कई बार टैक्स डाल देते हैं इसलिए वो लिखवा नहीं रहा, कैपिटल मार्केट परफेक्ट है, ये सारे अजम्पशंस हैं वो छोड़ देते हैं, आपके लिए इतना इंपॉर्टेंट है। <clears throat> ध्यान से सुनना, ये क्या बोल रहे हैं, ये अप्रोच बोलता है since KE and KD are cost of debt and equity, so equity and debt लिखता हूं, एक काम करते हैं इसको रिफ्रेम कर देता हूं, एक और अजम्पशन लिख लो, KE remains constant for any debt equity mix. दोस्तों अब समझना इस थ्योरी को, ये थ्योरी क्या बोलती है, KD denotes cost of debt, KE denotes cost of equity, ठीक है, KD is always less than KE, और लास्टली इन्होंने बोला है कि KE जो है वो कांस्टेंट रहता है, वो चेंज नहीं होता है। अब जरा ध्यान से सुनना बेटा, क्योंकि डेट एक चीपर सोर्स ऑफ फाइनेंस है, कंपनी क्या करेगी, कंपनी अपने कैपिटल स्ट्रक्चर में ज्यादा से ज्यादा चीपर सोर्स ऑफ फाइनेंस को यूज करने की कोशिश करेगी ताकि उसका ओवरऑल कॉस्ट ऑफ कैपिटल गिर जाए। For example let's say KD is equals to 5% and KE is equals to 10%। तो बेटा अगर मैं ज्यादा से ज्यादा इक्विटी यूज करूं, लेट्स से मैं 100% इक्विटी यूज करूं और डेट यूज करूं 0%, तो मेरा कॉस्ट कितना आता है एक बार चेक करते हैं। 100% इक्विटी कॉमा 0% डेट, कॉस्ट कितनी आ जाएगा, cost of equity into weight of equity plus cost of debt into weight of debt, 10% into 100% plus 5% into 0% is equals to 10%। बेटा एक काम करता हूँ, 50-50 यूज करके देखता हूँ, 50% इक्विटी 50% डेट, कितना आ जाएगा? 10% into 50% plus 5% into 50%। बेटा क्या ये 7.5% हो जाएगा? एक काम करते हैं, 0% इक्विटी यूज करते हैं और 100% डेट यूज करते हैं, तो कॉस्ट कितना आ जाएगा? 10% into 0% plus 5% into 100% is equals to 5%। तो बेटा ये थियोरी क्या बोलती है? Try to make more and more use of debt in your capital structure. Theory बोलती है try to make more and more use of debt in your capital structure. Once you start making more and more use of debt, that is cheaper source of finance, your overall cost of capital is going to fall. आपकी कॉस्ट कम होगी और value of the firm increase होगी। अब बेटा वैल्यू ऑफ द फर्म कैसे इंक्रीज होगी, ये चार फॉर्मूले आपको अच्छी तरीके से आते होंगे, मैंने सिखाए थे आप लोगों को। Value of debt into cost of debt is equals to coupon, इसको मैं इंटरेस्ट लिख देता हूं। फिर मैंने आपको बताया था value of equity into cost of equity is equals to earning after tax. फिर मैंने आपको बताया था value of firm into overall cost of capital is equals to EBIT, and last is value of debt plus value of equity is equals to value of firm. ये मैंने आपको सिखाए थे सारे फॉर्मूले, आई होप आपको याद होंगे, ठीक है। तो अब देखना बेटा, पहला केस, दूसरा केस और तीसरा केस, तीनों में से सबसे कम के ई सॉरी के ओ कहां पर है? थर्ड वाले केस में। बेटा आप ये वाला फॉर्मूला देखना, value of the firm is equals to EBIT divided by KO। बेटा अगर हमारा ईबीआईटी कांस्टेंट है, आप सभी जानते हैं ईबीआईटी इज ऑपरेटिंग प्रॉफिट, उसको हमारे कैपिटल स्ट्रक्चर से कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर हमारा ईबीआईटी कांस्टेंट है और बेटा एक बार केओ आपका 10% है, एक बार 7.5% है, एक बार 5% है, तो बेटा किस केस में सबसे ज्यादा वैल्यू आएगी? सर ये वाले केस में। प्रूव करके दिखा देता हूं। लेट से हमारा ईबीआईटी 1 लाख है, डिवाइडेड बाय 10% करो, एक बार 1 लाख डिवाइडेड बाय 7.5% करो और एक बार 1 लाख डिवाइडेड बाय 5% करो, बेटा आपको वैल्यू अपने आप समझ में आ जाएगी। ये हो जाएगा 10 लाख, बीच वाले का बताना, ये हो जाएगा 20 लाख, ये हो जाएगा 13.33 लाख। तो बेटा मैंने क्या चीज नोटिस करी, मैंने एक चीज नोटिस करी कि जहां पर आपका कॉस्ट कम है वहां पर आपकी फर्म की वैल्यू बढ़ जाती है, ठीक है। तो अब जरा ध्यान से सुनना बेटा, नेट इनकम अप्रोच बोलता है a firm should try to make more and more use of debt, that is cheaper source of finance in its capital structure in order to reduce KO, that is to increase value of the firm. So net income approach suggests to use more and more debt in the capital structure. ठीक है, यहां तक सबको सब समझ में आया? अगर समझ में आया तो फिर मैं आगे बढ़ूं।
ठीक, चलो इसके ऊपर आप अगर कहें तो मैं एक क्वेश्चन करवा देता हूं, ठीक है, नेट इनकम अप्रोच पे, फिर एनओआई पे भी करवा ही दूंगा, उस पर तो बहुत सारे करवाऊंगा। ये रहा बेटा, बहुत ही सरल से सवाल रहते हैं नेट इनकम अप्रोच के। सबसे पहले तो आइडेंटिफाई कैसे करना कि क्वेश्चन नेट इनकम अप्रोच का है। अगर क्वेश्चन नेट इनकम अप्रोच, एक सेकंड ना, एक सेकंड, जस्ट अ सेकंड, हाँ, आइडेंटिफाई कैसे करना कि क्वेश्चन नेट इनकम अप्रोच का है। बेटा अगर मान लो क्वेश्चन में आपको वैल्यू निकालने के लिए बोला गया है, value of the firm, value of this, value of that, अगर वैल्यू वाले क्वेश्चन आ जाते तो समझ जाना नेट इनकम अप्रोच वाला क्वेश्चन है। हमें चार फॉर्मूले चिपक के लगाने, आंसर हमारा स्ट्रेट अवे आ जाएगा। ओके, मैंने सिखाया है आप लोगों को, मेरा सिर्फ यहाँ पर पर्पज है MM Approach कवर करवाना, लेकिन मैं आप लोगों को एनआई अप्रोच भी कवर करवा रहा हूँ। बढ़ते हैं बेटा आगे, पहला क्वेश्चन देखते हैं। फ्रंटलाइन लिमिटेड, अगर आपके पास ये क्वेश्चन नहीं है तो आप यहाँ पे लिख सकते हैं, छोटा सा ही क्वेश्चन है। Frontline limited EBIT is 5 lakh. बेटा फ्रंटलाइन लिमिटेड एक कंपनी है जिसका ईबीआईटी 5 लाख है। The company has 10% 20 lakh debenture, इसके पास 10%, बेटा 10% क्या है, कॉस्ट ऑफ डेट है, ये है केडी। 20 लाख, बेटा ये वैल्यू ऑफ डिबेंचर है 20 lakh. The equity capitalization rate is 16%. Equity capitalization rate मतलब KE. You are required to find out the market value of equity, value of equity, market value of the firm, value of the firm and overall cost of capital KO. बेटा आपको ये सारी चीजें निकालनी है, ठीक है। चलिए करें सॉल्व, चार फॉर्मूले लगाने, सारे आंसर आ जाएंगे।
सबसे पहले हम बोलेंगे value of debt into cost of debt is equals to ठीक है, value of debt into cost of debt is equals to interest. बेटा हमने वैल्यू ऑफ डेट कितना देखा अभी, 20 lakh into cost of debt कितना है 10%, तो इंटरेस्ट कितना हो गया 2 लाख। चलो पहला फॉर्मूला तो लग गया। दूसरा देखते हैं, value of equity into cost of equity is equals to EAT. Value of equity पता नहीं है, कॉस्ट ऑफ इक्विटी 16% बोला है, ईएटी कैसे निकलेगा बेटा? क्या हम बोल सकते हैं EBIT minus interest into 1 minus tax. EBIT कितना निकाला, क्वेश्चन में दे रखा है कि ईबीआईटी 5 लाख दे रखा है, इंटरेस्ट देखो ऊपर से निकल गया था और टैक्स तो दिया ही नहीं है क्वेश्चन में। Therefore value of equity is equals to 3 lakh divided by 16%, 18 lakh 75,000. तो बेटा तीसरा, value of firm is equals to value of debt plus value of equity, 20 lakh plus 18.75 lakh is it 38 lakh 75,000. और लास्ट केओ निकालने के लिए बोला, चौथा formula, value of firm into KO is equals to EBIT. तो वैल्यू ऑफ द फर्म तो 38,75,000 है, केओ निकालना है, ईबीआईटी 5 लाख है। क्या KO is equals to 12.9% हो रहा है? क्या KO is equals to 12.9% हो रहा है? ठीक, ये था एनआई अप्रोच। अब हम बात करेंगे एनओआई अप्रोच के बारे में। दोस्तों एनओआई अप्रोच खास है। अब हम बात करेंगे एनओआई अप्रोच। ये अप्रोच देखना मस्त है बेटा। नेट ऑपरेटिंग इनकम अप्रोच, इसको प्यार से या फिर कई बार इसको MM Approach भी बोला जाता है।
ठीक है, बेसिकली MM क्या है, मोडिग्लियानी मिलर अप्रोच है, ये NOI approach, net operating income approach का फर्दर रिफाइनमेंट है। गुड आफ्टरनून हिमांशी, ये उसका फर्दर रिफाइनमेंट है। तो चलिए इसके बारे में पढ़ते हैं। बेटा NOI अप्रोच क्या बोलता है? NOI approach says that your value of the firm and your KO are not dependent on your capital structure. ठीक है, your value of the firm and KOR are not dependent on your capital structure. मैं बोल रहा हूँ, अरे ये कैसी बात कर रहे हो, अभी तो मैंने आपको प्रूव करके बताया कि भैया आपका debt equity structure, give me 2 minutes.
हाँ जी, हाँ जी, तो मैं कहाँ था बेटा? मैं आपको ये बोल रहा था कि एनओआई अप्रोच बोलता है कि value of the firm and KO are not dependent on your capital structure. मैं बोला अरे यार ये कैसी बात कर रहा है तू, अभी तो मैंने प्रूव करके बताया कि अगर तेरे पास डेट एक चीपर सोर्स ऑफ फाइनेंस है, अगर KD is equals to cost of debt and KE is equals to cost of equity, और अभी हमने बोला KD is less than KE, तो हम चाहेंगे ना कि ज्यादा से ज्यादा पैसा केडी के पास से आए। अब बेटा डेट से पैसा है चाहे इक्विटी से पैसा है, दिखने में पैसा तो सेम ही है ना, दिखने में तो पैसा सेम है। तो भैया मेरे को क्या फर्क पड़ रहा है कि पैसा आ कहां से रहा है, ठीक है, दिखने में तो पैसा सेम ही है, तो डेट एक चीपर सोर्स ऑफ फाइनेंस है तो मैं डेट से लेकर आऊं। तो बेटा एनओआई अप्रोच बोलता नहीं, ऐसा नहीं होता है। ये बोलता है जब एक फर्म ज्यादा से ज्यादा यूज करता है debt in its capital structure, when a firm try to makes more and more use of debt in its capital structure in order to reduce KO and ultimately to increase the value of the firm, one side you are getting benefit of lower source of finance, however on the other side the KE rises. बेटा एनआई अप्रोच में एक अजम्पशन लिया था कि केई की कॉस्ट बदलती नहीं है, पर एनओआई अप्रोच में बोलते हैं कि केई की कॉस्ट बदलेगी, which is very much logical, which is logical ना बेटा, क्योंकि अगर कंपनी के अंदर डेट था और हम और डेट बढ़ाए जा रहे हैं तो कंपनी में रिस्क बढ़ रहा है, रिस्क बढ़ रहा है तो ओनर्स ऑफ द फर्म यानी कि कॉस्ट ऑफ इक्विटी बढ़ेगी, ओनर ऑफ द फर्म ज्यादा रिटर्न डिमांड करेंगे। So this is that case. ध्यान से सुनना, मैं एक एग्जांपल के तौर पे बताता हूं। लेट से बेटा हमारा cost of debt is equals to 10% है और cost of equity is equals to 20% है। मैं आपको एक कैपिटल स्ट्रक्चर बताता हूं। लेट से पहला कैपिटल स्ट्रक्चर है हमारा 50% डेट एंड 50% इक्विटी। तो इसका ओवरऑल कॉस्ट ऑफ कैपिटल कितना आ जाएगा बेटा, केओ कितना आ जाएगा, cost of debt into weight of debt plus cost of equity into weight of equity. Cost of debt कितना है बेटा, 10%, वेट ऑफ डेट कितना है 50 टका, कॉस्ट ऑफ इक्विटी कितना है 20%, वेट कितना है 50 टका। तो बेटा क्या ये 15% हो गया? अब देखो फर्म क्या सोच रही है कि debt is a cheaper source of finance, now let's try to make more use of debt in our capital structure. अब कंपनी क्या करेगी, रेशो चेंज कर देगी। कंपनी बोलेगी अब मैं 75 टका डेट यूज करूंगा और सिर्फ 25 टका इक्विटी। तो देखो केओ कैसा आएगा आपका, केओ के लिए वही formula, cost of debt into weight of debt plus cost of equity into weight of equity. Cost of debt कितना है बेटा? 10% है। वेट ऑफ डेट कितना है? 75% है। 7.5 30। फिर बेटा क्या हो जाएगा, ध्यान से सुनना, वेट ऑफ डेट कितना है? 25 टका, वेट ऑफ इक्विटी कितना है? 25 टका। अब क्या होगा, आपने फर्म के अंदर ज्यादा यूज किया debt, when you are trying to make more use of debt in your capital structure, आपको एडवांटेज मिल रहा है लोअर कॉस्ट का, पर दूसरी तरफ इक्विटी बहुत बढ़ जाएगा। कितना बढ़ जाएगा? ये 30% हो जाएगा। 30% कैसे आया अभी आपको समझ में आ जाएगा। तो बेटा ये देखो ये कितना हुआ, 7.5% और 30 का 25% कितना होता है? 7.5%, फिर से ये 15% हो गया। मतलब बेटा आपको जो चीपर सोर्स ऑफ फाइनेंस ज्यादा यूज करने के कारण बेनिफिट एक्सपेक्टेड था, उतना ही बेनिफिट एग्जैक्टली सेट ऑफ हो जाएगा in the form of increase cost. बेटा आप लोगों का केई बढ़ जाएगा, अल्टीमेटली आपका overall cost of capital same हो जाएगा। तो बेटा ये अप्रोच क्या कहता है कि don't look at your capital structure, आप अपना कैपिटल स्ट्रक्चर बदलोगे in order to reduce KO, फिर भी कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। अल्टीमेटली आपका जो केओ है वो सेम ही आएगा। ईबीआईटी तो वैसे ही कांस्टेंट है, कैपिटल स्ट्रक्चर को, कैपिटल स्ट्रक्चर से ईबीआईटी को कोई फर्क नहीं पड़ता, ईबीआईटी कांस्टेंट है, केओ कांस्टेंट है, value of the firm constant है। तो बेटा अगर value of the firm constant है, आप कोई भी डेट इक्विटी मिक्स ले लो तो आपको कैपिटल स्ट्रक्चर पे ध्यान नहीं देना चाहिए। तो ये फर्म क्या बोलता है कि आप कोई भी कैपिटल स्ट्रक्चर ले लो, कोई भी मिक्स ले लो, हम इंडिफरेंट है, हमारी value of the firm same रहेगी। बात समझा आपको? ठीक है, getting my point? I hope यहां तक कहानी क्लियर होगी। तो एनआई अप्रोच क्या बोलता है सर? एनआई अप्रोच बोलता है maximum use of cheaper source, that is debt. Sir debt कैसे चीपर सोर्स हमने बोल रखा है, डेट और इक्विटी दो सोर्स ऑफ फाइनेंस है, उसमें से भी डेट चीपर सोर्स है। फिर बेटा दूसरा अप्रोच क्या है? एनओआई अप्रोच। ये इस अप्रोच को इनडिफरेंट अप्रोच भी बोलते हैं। आप कोई भी कैपिटल स्ट्रक्चर यूज कर लो, कोई भी डेट इक्विटी का मिक्स यूज कर लो, आपका केओ सेम है, ईबीआईटी सेम है। अगर दो फर्म है, दोनों का ईबीआईटी सेम है, दोनों फर्म का कैपिटल स्ट्रक्चर अलग है, इसके बावजूद भी उनका केओ अगर सेम है तो दोनों फर्म की वैल्यू भी सेम है। तो ये अप्रोच एनओआई अप्रोच, ठीक है, इस अप्रोच को MM Approach भी बोलते हैं।
अब बेटा आइडेंटिफाई करना मुश्किल हो जाता है कई बार स्टूडेंट के लिए कि एनआई अप्रोच यूज करना है, एनओआई अप्रोच यूज करना। बेटा क्वेश्चन में बोल रखा रहता है एनआई अप्रोच लगाओ, या फिर बोला जाता है वैल्यू ऑफ द फर्म निकालो, value of debt, value of equity निकालने के लिए बोलते हैं। पर एनओआई अप्रोच में आपको स्पेसिफिकली बोल देते हैं या तो एनओआई अप्रोच लगा लो या तो MM Approach, ठीक है। एनआई अप्रोच कई बार स्पेसिफिकली नहीं बोलते, बोलते वैल्यू ऑफ द फर्म्स निकालो, तो हम ये अप्रोच यूज करते हैं। पर अगर आपको बोला है एनओआई निकालने के लिए तो एनओआई निकालना है, या फिर एमएम बोला है तो भी एनओआई ही निकालना है। अब मैं आप लोगों को सिखाऊंगा डिटेल में कि एनओआई अप्रोच यानी MM Approach कैसे अप्लाई करते हैं। एक एक चीज को जरा ध्यान से समझना। लेकिन सबसे पहले हम समझते हैं कि सर लीवर्ड और अनलीवर्ड कंपनी क्या होती है। बेटा लीवर्ड कंपनी और अनलीवर्ड कंपनी क्या होती है? लीवर्ड कंपनी एक ऐसी कंपनी होती है जिसके अंदर डेट भी होता है, यानी डेट प्लस इक्विटी का मिक्सचर। और अनलीवर्ड कंपनी ऐसी होती है जिसको हम ऑल इक्विटी फर्म बोलते हैं, जिसके अंदर 100% इक्विटी रहता है और 0% होता है डेट। तो बेटा लीवर्ड, ये वर्ड कहां से आया है? लेवरेज। और लेवरेज किस पे मिलता है आपको बेटा? आप सभी जानते हैं हमें इंटरेस्ट पे मिलता है। और इंटरेस्ट किससे एसोसिएटेड रहता है? डेट से। यानी जिस फर्म में डेट है वहां पे आपको लेवरेज मिलेगा, इसलिए उसको बोलते हैं लीवर्ड फर्म। लेकिन जिस फर्म में डेट है ही नहीं उसको क्या बोलते हैं हम? अनलीवर्ड फर्म। बोलो बच्चों, मेरी बात समझ में आ रही है आपको? ठीक है, ओके। अब बात करते हैं MM Approach की। बेटा MM Approach दो टाइप के हैं। एक है 1958 मॉडल जिसको हम बोलते हैं विदाउट टैक्स, और एक है 1963 विथ टैक्स। दोनों में हल्के से चेंजेस हैं, स्लाइटली चेंज है, तो मैं आप लोगों को बता दूंगा। पहले हम MM Approach 1958 without tax की बात करते हैं। वापस समझना बेटा, MM Approach बोलूं या एनओआई अप्रोच बोलूं, बात एक ही है। ये क्या बोलते हैं भैया? ये बोलते हैं कि दोनों फर्म का कैपिटल स्ट्रक्चर अलग होता तो भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा। टोटल कैपिटल दोनों का सेम है, मैंने बोला हाँ है। दोनों का ईबीआईटी सेम है, मैंने बोला हाँ है। इनका कैपिटल स्ट्रक्चर यानी डेट इक्विटी का मिक्स अलग है, मैंने बोला हाँ अलग अलग है। तो बोलता है अगर दो फर्म है, दोनों सेम है, दोनों सेम रिस्क क्लास को बिलोंग करती है, दोनों का ईबीआईटी भी सेम है, इनका सिर्फ कैपिटल स्ट्रक्चर अलग होने के कारण, डेट इक्विटी स्ट्रक्चर होने के कारण इसकी वैल्यू में कोई बदलाव नहीं आएगा। यानी आपके कैपिटल स्ट्रक्चर से, आपके डेट इक्विटी मिक्स से कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है आपके केओ को। आपका केओ सेम ही रहेगा, ईबीआईटी सेम है, केओ सेम है, value of the firm same रहेगा। हाँ जी, तो भैया इसमें सेवन स्टेप या एट स्टेप फॉर्मूलाज होते हैं। आप एट स्टेप फॉलो करेंगे और आपका आंसर एकदम आँख बंद करके आ जाएगा। इस बार इंस्टीट्यूट ने आरटीपी में भी काफी बार, मतलब काफी डिटेल में, बारीकी से, गहराई से पूछना चालू कर दिया है MM Approach के बारे में। इनफैक्ट, uh, MM Approach इन्होंने डिविडेंड डिसीजन में भी पूछ लिया, वहां पर अप्रोच अलग है थोड़ा सा। ओके, स्टेप वन क्या रहेगी बेटा? स्टेप वन रहेगी हमारी कैलकुलेट, कैलकुलेट ईबीआईटी। हम ईबीआईटी ढूंढ के निकालेंगे। अगर क्वेश्चन में दे रखा है देन फाइन, अगर क्वेश्चन में नहीं दे रखा है तो हम ईबीआईटी ढूंढ के निकालेंगे। स्टेप टू, स्टेप टू हम सबसे पहले शुरुआत करेंगे अनलीवर्ड कंपनी से। क्यों? क्योंकि सर उसमें एक ही तो एलिमेंट है, मिसिंग एलिमेंट कम है, ढूंढना आसान है। C L C U L A T, calculate value of equity of unlevered company. बेटा value of equity of unlevered company, value of equity सिखाया मैंने आपको, value of equity into cost of equity is equals to EAT होता है। बेटा क्योंकि ये कंपनी अनलीवर्ड है इसलिए मैं यहां पर सिर्फ यू लगा रहा हूं। तो कहना है से value of equity of unlevered company into cost of equity of unlevered company is equals to EAT. ये फॉर्मूला तो मैं आपको सिखा चुका हूं। स्टेप थ्री पे आते हैं बेटा। स्टेप थ्री, कैलकुलेट, ये लिखना है आपको, calculate value of unlevered company. बेटा अभी मैंने अनलीवर्ड कंपनी के सिर्फ इक्विटी की वैल्यू निकाली है, अब मैं पूरी की पूरी अनलीवर्ड कंपनी की वैल्यू निकालूँगा। Value of unlevered company is equals to value of equity of unlevered company plus value of debt of unlevered company. पर बेटा अनलीवर्ड कंपनी में तो डेट होता ही नहीं, तो ये तो कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं होता, वीडीयू तो कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं होता। तो क्या मैं ऐसे कह सकता हूं, वैल्यू ऑफ अनलीवर्ड कंपनी उतनी ही रहेगी जितनी उस कंपनी की इक्विटी की वैल्यू है, क्योंकि बेटा उस कंपनी में डेट है ही नहीं, तो ऐड क्या होगा, जीरो। Getting my point? अब यहां पर ट्रांजिशन आएगा। कैसा ट्रांजिशन? देखो ये तीन स्टेप समझे। सबसे पहले हमने क्या किया है, ईबीआईटी ढूंढ के निकाला, अनलीवर्ड कंपनी की इक्विटी पर गए, अनलीवर्ड कंपनी की पूरी वैल्यू निकाली। अब स्टेप फोर देखना बेटा, स्टेप फोर बोलता है calculate value of geared company.
Hmm, calculate value of geared company. तो देखना हम बोलेंगे value of geared company is equals to value of ungeared company. Sir ये क्यों बोला आपने? एज पर एनओआई अप्रोच। नहीं सर ये नहीं समझा, हमको एक बार बता दो। मैंने बोला बहुत सिंपल है बेटा, दो फर्म है, एक फर्म है ए जिसके अंदर डेट प्लस इक्विटी है, एक फर्म है बी जिसके अंदर सिर्फ इक्विटी है। मैं क्वेश्चन में ही बोल दूंगा, क्वेश्चन की पहली लाइन में ही बोल दूंगा कि दोनों फर्म बिल्कुल सेम है, सिर्फ दोनों के कैपिटल स्ट्रक्चर का जो मिक्स है वो अलग है। तो दोनों फर्म का ईबीआईटी सेम है, इस फर्म का भी ईबीआईटी सेम है, बराबर है बेटा। एनओआई अप्रोच के हिसाब से अगर दो फर्म सेम है, आइडेंटिकल है, सिमिलर है, बिल्कुल सब कुछ सेम है, सिर्फ इनका डेट इक्विटी मिक्स अलग है, एक अनलीवर्ड है एक लीवर्ड कंपनी है, तो भी दोनों का केओ सेम ही रहेगा। अभी एनओआई अप्रोच से प्रूव करके बताया था मैंने। तो क्या मैं ऐसे कह सकता हूं value of A and value of B is same? यही तो मैंने यहां पर बोला, as per NOI approach value of geared firm is equals to value of ungeared firm. यही तो मैंने बोलने की कोशिश करी, समझे आप? यहां पर आप चाहे तो लिखे रहने दे सकते हो। फिर देखना स्टेप फाइव, मैं बोलूंगा value of geared firm is equals to value of equity of geared firm plus value of debt of geared firm. बेटा ये पॉइंट समझा? मैं बोलूंगा गियर्ड फर्म की वैल्यू इज इक्वल्स टू उस गियर्ड फर्म का इक्विटी की वैल्यू और उस फर्म के इक्विटी की वैल्यू। यानी मैंने क्या किया, सबसे पहले इस फर्म की वैल्यू निकाली और मैंने बोला वो तो इसके बराबर है। फिर बेटा इसके तो दो बच्चे हैं ना, इसका इक्विटी और इसका डेट, तो मैंने बोला value of debt of value of geared firm is equals to value of equity plus value of debt of geared firm. फिर बेटा क्वेश्चन में ना ये दे रखा रहता है, ये मैंने फाइंड ऑलरेडी कर लिया ये वाली प्रीवियस स्टेप से, तो यहाँ पे मेरे को क्या मिल जाएगा ये।
अब स्टेप 6 मैं बोलूंगा value of equity of geared firm into cost of equity of geared firm is equals to EAT। बेटा EAT मेरे से क्वेश्चन में ऑटोमेटिकली निकल जाएगा, मेरे पास EBIT का डेटा है, इंटरेस्ट का डेटा है, टैक्स का डेटा है, EAT तो निकल जाएगा। तो यहाँ से क्या मिल जाएगा मुझे, KEG मिल जाएगा। क्या मिलेगा बेटा, KEG। स्टेप 7 देखना बेटा, स्टेप 7 क्या बोलता है कि अब हम सारी फर्म का KO निकालेंगे। अब हम निकालेंगे KO of unlevered firm. KO कैसे निकलता है? Cost of equity of ungeared firm into weight of equity plus cost of debt of ungeared firm into weight of debt. बेटा cost of debt of ungeared firm तो होता ही नहीं है, ऐसा कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं होता। KO मतलब overall cost of capital. Step 8, KO of levered company, therefore KOG is equals to cost of equity of geared firm into weight of equity plus cost of debt into weight of debt. बस इतना है, समझा आपको? तो बेटा 7 स्टेप फॉर्मूले आपको फॉलो करने हैं और आपका अल्टीमेटली आंसर निकल आएगा। ठीक है, हम इसके ऊपर एक क्वेश्चन करेंगे। तो ये पहले 7 स्टेप एक बार फिर से रिपीट कर लेते हैं। सबसे पहले हम EBIT ढूंढ के निकालेंगे कि EBIT कितना है। कैलकुलेट EBIT, EBIT ढूंढ के निकालना है। दूसरा, अनगियर्ड फर्म के इक्विटी की वैल्यू निकालेंगे। कैसे? Value of equity of ungeared firm into cost of equity, value of equity into cost of equity, both of ungeared firm is equals to EAT। तो यहां से मेरे को क्या निकल के आ जाएगा बेटा, वैल्यू ऑफ इक्विटी। फिर मैं बोलूंगा कि value of unlevered firm is equals to value of equity of, of unlevered firm. फिर मैं बोलूंगा value of unlevered firm is equals to value of geared firm. Sir ये क्यों? ये है एज पर एनओआई अप्रोच कि अगर आपका EBIT सेम है, फर्म कांस्टेंट है, सब कुछ चीजें सेम है, तो बेटा आपका कैपिटल स्ट्रक्चर कुछ भी होने दो, डेट इक्विटी का मिक्स कुछ भी होने दो, आपके बोथ फर्म्स की वैल्यू सेम रहेगी। फिर बेटा मैंने क्या बोला, value of geared firm is equals to value of equity plus value of debt, both of geared firm.
यहाँ से मुझे मिल जाएगा वैल्यू ऑफ इक्विटी। फिर मैं बोलूंगा value of equity into cost of equity, same formula, ये वाला फॉर्मूला यहीं पर लगाऊंगा लेकिन इस बार गियर्ड फर्म के लिए लगाऊंगा, तो यहाँ से मुझे मिल जाएगा के ई जी। अब मैं डब्ल्यू ए सी सी का फॉर्मूला लगाऊंगा, कॉस्ट इंटू वेट, और यहाँ पर प्लस कॉस्ट इंटू वेट करने की जरूरत ही नहीं थी क्योंकि बेटा डेट का वेट जीरो था। और फिर के ओ ऑफ लिवर्ड फर्म के लिए cost into weight, cost into weight करूंगा। इस तरीके से मेरा सारा आंसर आ जाएगा। Getting my point? चलिए क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन नंबर 5.18, एक ही क्वेश्चन से विद टैक्स, 5.19 है, विद टैक्स विदाउट टैक्स दोनों हो जाएंगे। ठीक है, पढ़ते हैं। The following data relate to two companies belonging to same risk class. बेटा दो कंपनी है ए और बी लिमिटेड, दोनों सेम रिस्क क्लास को बिलोंग करती है। The following data related to two companies belonging to same risk class. बेटा दोनों कंपनी बिल्कुल सेम है। कंपनी ए का net operating income, net operating income मतलब ईबीआईटी 18 लाख है, बी का भी ईबीआईटी 18 लाख है। देखो ये भी बोल दिया, दोनों का ईबीआईटी भी सेम है, दोनों का रिस्क भी सेम है। कंपनी ए में 12% डेट है 54 लाख का, 54 लाख का डेट है बेटा, तो क्या कंपनी ए लिवर्ड कंपनी हो गई? और कंपनी बी में कोई डेट नहीं है, वो अनलीवर्ड कंपनी है। क्योंकि वो अनलीवर्ड कंपनी, हम कंपनी की शुरुआत वहां से करेंगे, हम कैलकुलेशन की शुरुआत वहां से करेंगे। Equity capitalisation rate, equity capitalisation rate यानी केई, ए का केई दे नहीं रखा है और बी का केई 18% है। Determine the total market value, equity capitalisation rate, weighted average cost of capital for each firm assuming no tax. तो अभी हम नो टैक्स वर्ल्ड में विदाउट टैक्स क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। ठीक है, 7 स्टेप फॉर्मूला अप्लाई करना है, अपने आप आंसर आ जाएंगे। ओके, तो आइए शुरू करते हैं, सॉल्व करते हैं। सबसे पहले हम क्या करेंगे, फाइंड ईबीआईटी। लिखने की जरूरत नहीं कि स्टेप 1 फाइंड ईबीआईटी, ऐसा नहीं, सीधा लिखो, हमारे माइंड में लिखो, हमारे माइंड में रिकॉल करो। स्टेप 1 क्या है, अच्छा ईबीआईटी ढूंढ के निकालना है, तो यहाँ पे लिख देते हैं EBIT. EBIT is equals to 18 lakh. Second step क्या है, value of equity of unlevered company. तो मैं value of equity of B company निकालूंगा। कैसे निकलेगा बेटा, value of equity of B company is equals to cost of equity of B limited is equals to EAT. कैसे निकलेगा EAT? Sir value of equity of B limited is equals to EAT को क्या मैं EBIT minus interest into 1 minus tax लिख सकता हूं, डिवाइडेड बाय केईबी।
ईबीआईटी तो बेटा 18 लाख दे रखा है, माइनस इंटरेस्ट है जीरो और टैक्स कितना है, पहले क्वेश्चन में पार्ट ए में बोल रखा है टैक्स जीरो है, अपॉन कितना परसेंट, 18% दे रखा है, चेक करो 18% दे रखा है बी का कैपिटलाइजेशन रेट। तो क्या यहां से मुझे value of equity of ungeared firm B limited 1 crore मिल रहा है? फिर मैं स्टेप 3 बोलूंगा as per NOI approach, as per NOI approach value of, अच्छा स्टेप 3 एक रह गई है, मिस आउट हो गई है। अब मैं बोलूंगा value of equity of B limited is equals to value of B limited is equals to 1 crore. फिर स्टेप 4 मैं बोलूंगा as per NOI approach value of B limited is equals to value of A limited is equals to 1 crore. बेटा सारे स्टेप्स फॉलो हो रहे हैं। सबसे पहले ईबीआईटी ढूंढ के निकाला, फिर बाद में अनलीवर्ड कंपनी यानी बी लिमिटेड की वैल्यू निकाली, और मैंने बोला बी लिमिटेड के इक्विटी की जो वैल्यू है वही पूरे के पूरे बी लिमिटेड की वैल्यू है, क्योंकि बेटा उसके अंदर डेट तो है ही नहीं। और फिर मैंने बोला जो बी लिमिटेड की वैल्यू है वो ए लिमिटेड की value as per NOI approach. Step 5 देखिएगा, स्टेप 5 क्या बोलता है, value of A limited is equals to value of equity of A limited plus value of debt of A limited. Value of A limited कितना बोला है, 1 करोड़। बेटा value of equity of A limited तो पता नहीं, प्लस वैल्यू ऑफ डेट पता है मुझे, 54 लाख बोल रखा है। तो क्या value of equity of A limited 46 lakhs हो जाएगा? Next formula, value of equity of A limited into cost of equity of A limited is equals to EAT. Therefore 46 lakhs into cost of equity of A limited is equals to EBIT minus interest. 54 lakh पे 12%, 6,48,000। यहां तक के सारे स्टेप समझ में आए क्या मुझे बताइए?
ठीक, आगे अब हम इनका केओ निकालेंगे। केओ कैसे निकलेगा? सबसे पहले हम केओ निकालेंगे बी लिमिटेड का। कैसे निकलेगा sir? KO is equals to cost of equity of A limited into weight of equity. Debt तो है ही नहीं है, सॉरी बी लिमिटेड में कॉस्ट है 16%, 18%, वेट है 100%, तो क्या ये 18% हो गया? हो गया जी। अब हम निकालेंगे overall cost of capital of A limited. कैसे निकलेगा? Cost of equity of A limited into weight of equity plus cost of debt into weight of debt. 25.04% into weight of equity. बेटा वेट ऑफ इक्विटी कितना है? 46 lakhs out of 100 lakh plus cost of debt कितना है? कॉस्ट ऑफ डेट आपको दे रखा है 12% इंटू चौपन डिवाइडेड बाय 100। कैलकुलेट करके बताइए कितना आंसर आ रहा है। 25.04, क्या ये भी 18% ही आ रहा है? तो ये है बेटा वो 7 स्टेप 8 स्टेप फॉर्मूला जिसके थ्रू आपके सारे आंसर्स आ जाते हैं, जो भी पूछें आपसे। एक बार गो थ्रू कर लीजिए, कोई डाउट है तो प्लीज़ आस्क मी। सबसे पहले मैंने EBIT निकाला, फिर इक्विटी की कॉस्ट निकाली, सॉरी इक्विटी की वैल्यू निकाली अनलीवर्ड फर्म की, और मैंने बोला जितनी उसकी वैल्यू है उतनी ही पूरे फर्म की वैल्यू है। बाद में बोला, बोला जितनी पूरे उस फर्म की वैल्यू है उतनी ही लीवर्ड फर्म की वैल्यू है। फिर levered firm, value of levered firm is equals to value of debt plus value of equity. Debt की तो वैल्यू दे रखी है लीवर्ड फर्म की, तो वैल्यू ऑफ इक्विटी आ गया। Value of equity into cost of equity से EAT आ गया, तो यहाँ से मेरे को के ही मिल जाएगा कॉस्ट ऑफ इक्विटी, और फिर WCC अप्लाई करना है।
ठीक, चलिए फिर आगे बढ़ते हैं। बेटा ये हो गया क्वेश्चन, चलो इससे मिलता जुलता एक आधा और सवाल कर लेते हैं। इससे मिलता जुलता एक आधा और सवाल, ये भी टैक्स रेट है, ये भी टैक्स रेट है, सभी टैक्स रेट वाले हैं। अब एक काम करते हैं अपन विद टैक्स भी सीख लेते हैं, फिर सारे क्वेश्चंस हो जाएंगे। विद टैक्स सीख लेते हैं, फिर हमको छाटना नहीं पड़ेगा कि कौन सा क्वेश्चन करें कौन सा नहीं करें। मैंने आपको ये स्टेप्स बताए थे, ये सारे स्टेप्स समझे क्या है मुझे बताइए। वापस से लिख लेंगे। चलिए अब हम सॉल्व करेंगे MM Approach के क्वेश्चन, MM विथ टैक्स 1963 मॉडल। बेटा MM Approach विदाउट टैक्स और विद टैक्स में कुछ खास अंतर नहीं है सॉल्विंग पार्ट में। आइए सॉल्व करते हैं। अब आप मुझे 7 स्टेप बताइएगा जो हमने MM विदाउट टैक्स में फॉलो करी। 8 स्टेप, वही 8 स्टेप मैं यहां पर लिखने वाला हूं, देखते हैं क्या बदलाव आता है। ठीक है, पहले मैं वही सारे 8 स्टेप्स लिखूंगा और बाद में जो चेंज है वो इनकॉर्पोरेट कर दूंगा। तो अभी जो मैं कर रहा हूं वो विदाउट टैक्स ही कर रहा हूं, चेंज आपको बता दूंगा। स्टेप 1 क्या बोलती है बेटा? स्टेप 1 बोलता है फाइंड ईबीआईटी। ठीक है, स्टेप 2 कहता है calculate value of equity of unlevered company.
Calculate value of equity of unlevered company. कैसे निकलती है बेटा value of equity of unlevered company? Value of equity of unlevered company into cost of equity of unlevered company is equals to EAT is equals to value of equity of unlevered company into cost of equity of unlevered company is equals to EBIT minus interest into 1 minus tax. बेटा अगर विद टैक्स है तो यहाँ पर टैक्स की कुछ वैल्यू आएगी। इससे पहले विदाउट टैक्स कर रहे थे इसलिए वैल्यू जीरो थी टैक्स की, और यहाँ पर अब विद टैक्स कर रहे हैं इसलिए टैक्स की वैल्यू आएगी। फॉर्मूला वही है, फॉर्मूला EAT वही है, बट पहले टैक्स की जगह हम जीरो लिखते थे, अभी कुछ वैल्यू लिखेंगे, तो बदलाव तो कुछ आया नहीं है। स्टेप थ्री मैं बोलूंगा calculate value of unlevered company. मैं बोलूंगा value of equity of unlevered company is equals to value of unlevered company. Same step, कुछ भी बदलाव नहीं। इनफैक्ट पहले के तीनों स्टेप में कोई बदलाव नहीं आया। अब स्टेप फोर देखिए, step four calculate value of levered company. देखना value of geared company is equals to value of ungeared company. यही तो सीखा था हमने, इसमें तो कोई बदलाव नहीं है अब तक, यहां पर कोई बदलाव नहीं है। इस स्टेप में चेंज आएगा, बाद में बताऊंगा क्या चेंज आएगा। स्टेप फाइव मैं बोलूंगा value of geared firm is equals to value of equity of geared firm plus value of debt. यहां से मुझे value of equity of geared firm मिलेगा। Step six, value of equity of geared firm into cost of equity of geared firm is equals to EAT. बेटा EAT को कैसे लिखेंगे हम? Is equals to EBIT minus interest into one minus tax. बेटा बस यहाँ पर टैक्स का कुछ एक अमाउंट आ जाएगा, तो चेंज नहीं है, कोई बदलाव नहीं है फॉर्मूला। पहले टैक्स की जगह जीरो लिखता था, पहले भी मैं EAT लिखता था, आज भी मैं EAT लिखता हूँ, तब टैक्स जीरो लेता था, यहाँ पर कुछ टैक्स ले रहा हूँ। तो ये माइन्यूट से बदलाव है, इनको तो मैं चेंज की तरह कंसिडर भी नहीं करता हूँ। स्टेप सेवन, केओ निकालूंगा अनगियर्ड यानी अनलीवर्ड कंपनी का, कैसे निकलेगा? Cost of equity of unlevered firm into weight of equity. और स्टेप एट, KO of levered company कैसे निकलेगा? Cost of equity of geared firm into weight of equity plus cost of debt into weight of debt. अब हम चेंजेस जितने आएंगे उनको एक बार चेक करते हैं कि क्या-क्या चेंजेस आने वाले हैं। बेटा स्टेप वन में कोई चेंज नहीं है, सेम सेम। स्टेप टू, बेटा स्टेप टू भी सेम है, बस एक चीज नोटिस करना, पहले टैक्स जीरो आता था, अब यहाँ पे कुछ टैक्स आएगा। स्टेप थ्री सेम, कोई बदलाव नहीं है। बेटा जो बदलाव आएगा अब आएगा स्टेप फोर के अंदर। जो बदलाव है वो स्टेप फोर के अंदर। स्टेप फोर में हम क्या बोलते थे, value of geared company is equals to value of ungeared company, लेकिन अब यहां पर बोलेंगे प्लस टैक्स बेनिफिट। और टैक्स बेनिफिट कैसे निकलेगा? TB is equals to value of debt into tax rate. समझो मेरे पास एक डेट है टेन परसेंट डिबेंचर या डेट ऑफ ट्वेंटी लाख और टैक्स दे रखा है आपको फिफ्टी परसेंट, तो बेटा टैक्स बेनिफिट कितना मिलेगा? बीस लाख का दस परसेंट यानी दो लाख रुपए के इंटरेस्ट पे पचास परसेंट, एक लाख रुपए नहीं, पूरा का पूरा बीस लाख पे पचास परसेंट यानी कि दस लाख का टैक्स बेनिफिट। समझे बेटा? इंटरेस्ट का टैक्स बेनिफिट नहीं, वैल्यू का टैक्स बेनिफिट। अब आप बोलेंगे सर ये कुछ बात हजम नहीं हुई, value of geared firm is equals to value of ungeared firm plus tax benefit समझा, टैक्स बेनिफिट तो मिलना चाहिए क्योंकि अगर आपने इंटरेस्ट पे करना है तो उसके ऊपर आपको टैक्स बेनिफिट तो मिलेगा। पर सर ये कैसे कर दिया आपने? आपको तो आइडली अभी, अभी मैंने कैसे किया, मैंने ट्वेंटी लाख इंटू फिफ्टी परसेंट कर दिया, सीधा टैक्स रेट से मल्टीप्लाई कर दिया, कितना आंसर आ गया मेरा टेन लाख। लेकिन आप बोल रहे सर ऐसा थोड़ी होना चाहिए। आइडली सर आपने ये बीस लाख रुपए के ऊपर दस परसेंट का इंटरेस्ट दो लाख लेना चाहिए और ये दो लाख रुपए के ऊपर पचास परसेंट टैक्स बेनिफिट लेना चाहिए, एक लाख रुपए का लेना चाहिए। मैंने बोला बात बिल्कुल सही कह रहे हो, लेकिन ये एक लाख रुपए का बेनिफिट कब तक मिलेगा? अगले साल भी मिलेगा, उसके बाद भी मिलेगा, उसके बाद भी मिलेगा, कंटिन्यूअसली मिलते जाएगा, इनफाइनाइट पीरियड ऑफ टाइम तक मिलता जाएगा। तो बेटा ये इनफाइनाइट एन्यूटी की प्रेजेंट वैल्यू क्या होती है? Present value of infinite annuity is A by I. A मतलब यहां पर एक लाख जो एन्यूटी है और आई मतलब आपका रेट दस परसेंट। बेटा आ गया दस लाख। मतलब मैंने किया वही जो तुम सोच रहे थे, इंटरेस्ट के ऊपर टैक्स बेनिफिट लिया, इंटरेस्ट के ऊपर टैक्स बेनिफिट, पर ये जन्मों जन्मांतर के लिए लेना है मुझे। Present value of infinite annuity A by I होता है। लो वही मैंने शॉर्टकट से निकाला, ठीक है, तो आप शॉर्टकट ही यूज करेंगे, ठीक है। फिर बेटा अगली स्टेप बिल्कुल सेम, उसके बाद की स्टेप सेम, उसके बाद की स्टेप सेम, उसके बाद की स्टेप सेम। बस एक चीज याद रखना, लास्ट स्टेप में पहले केडी, केडी मतलब क्या होता है, इंटरेस्ट इनटू वन माइनस टैक्स। अभी प्रीवियस क्वेश्चन में बारह परसेंट इंटरेस्ट था और बारह परसेंट ही कॉस्ट ऑफ डेट ले लिया, पर अगर मान लो टैक्स रेट होता तो मैं क्या करता, इंटरेस्ट इनटू वन माइनस टैक्स करता। तो बदलाव कहां कहां दिख के आएंगे आपको अपेरेंटली। बेटा यहां पर आपको टैक्स दिखेगा, ऑल्दो ये कोई चेंज नहीं है, ये कोई फॉर्मूले में बदलाव नहीं है, ये तो ऑफकोर्स आना ही था। हम टैक्स पहले जीरो ले रहे थे, अब यहाँ पे कुछ वैल्यू पुट करेंगे। चेंज के नाम पे एक ये चेंज देखने को मिलेगा आपको। बेटा ये ऑलरेडी था, पहले जीरो लेते थे टैक्स, अभी कुछ टैक्स लेंगे। और पहले कॉस्ट ऑफ डेट भी कैसे निकालते थे, interest into one minus tax, पर टैक्स तो जीरो था, अब टैक्स की कुछ वैल्यू आएगी। तो बदलाव है एक और टैक्स आ जाएगा तीन चार और जगह, बस इतना चेंज है। देख के बताइए समझ में आ रहा है क्या? समझ रही है आपको मेरी बात? ठीक है, सेम क्वेश्चन करेंगे हम, क्वेश्चन नंबर एटीन, इस बार टैक्स इनकॉर्पोरेट करके अच्छी क्लैरिटी आ जाएगी, कंपैरेटिव बेसिस पर भी एंड ओवरऑल बेसिस पर भी। बेटा सेम क्वेश्चन है, दो company A limited B limited, दोनों का ईबीआईटी सेम है, दोनों कंपनी सेम रिस्क क्लास को बिलोंग करती है। एक कंपनी में चौपन लाख का डेट है बारह परसेंट के हिसाब से, दूसरी कंपनी का आपको केई दे रखा है। बेटा इस बार आपको सेम चीजें निकालनी है, टैक्स रेट फोर्टी परसेंट अज्यूम करके। तो हम फिर से वही सेवन स्टेप फॉलो करेंगे और आंसर निकालेंगे। हम्म, चलिए सबसे पहले हम क्या बोलेंगे, स्टेप वन ईबीआईटी फाइंड करना है। अभी तो हमको पता है ईबीआईटी कितना है, तो ईबीआईटी कितना है अभी अठारह लाख, ईबीआईटी अठारह लाख। स्टेप टू क्या है, अभी हम निकालेंगे value of equity of unlevered company.
Value of equity of unlevered company. EAT कैसे निकलता है? EBIT minus interest 1 minus tax, 18 lakh. Unlevered company में कोई इंटरेस्ट नहीं है, टैक्स 40 टका है, तो मैंने बोला पहले टैक्स 0 लेते थे, अब 40% लेंगे। फिर मैं स्टेप 3 में बोलूंगा वैल्यू ऑफ अनलीवर्ड कंपनी, ये स्टेप तो सेम ही थी, चेंज अगले स्टेप में आएगा। वैल्यू ऑफ लीवर्ड कंपनी, बदलाव यहां पर है। Value of unlevered company, sorry geared company is equals to value, value of geared company is equals to value of ungeared company plus tax benefit is equals to 60 lakh. Tax benefit कैसे निकलेगा? जो भी आपका डेट का अमाउंट है, इस क्वेश्चन में 54 लाख दे रखा है, उसका टैक्स बेनिफिट 40%, 60 lakh plus 21 lakh 60,000 is equals to 81 lakh. ठीक है, स्टेप 4 भी हो गया। फिर नेक्स्ट स्टेप में मैं क्या करूंगा? Value of value of geared firm is equals to value of equity plus value of debt. अब मैं बोलूंगा value of geared firm is equals to value of equity of geared firm plus value of debt. 81,60,000 is equals to value of equity of geared firm plus 54 lakh. Debt की तो वैल्यू दे रखी है, तो क्या value of equity of geared firm is equals to 27,60,000? Yes.
अब मैं बोलूँगा value of equity of geared firm into cost of equity of geared firm is equals to EAT. Twenty seven lakh sixty thousand into KEG is equals to EBIT अठारह lakh minus interest six lakh forty eight thousand, one minus tax. Therefore, cost of equity of geared firm is equals to 25.04%. ठीक है, अब बस KO निकालना है। KO अनगियर्ड का, इसे निकालने की जरूरत नहीं, अठारह परसेंट ही आएगा। कैसे निकलेगा? Cost of equity of ungeared firm into weight of equity. Cost of equity कितना है उसका? अठारह परसेंट इंटू वेट कितना है? Hundred percent is equals to अठारह percent. Seven eight. KO of geared कम कैसे निकलेगा गियर्ड कंपनी का? K E G cost of equity into weight of equity plus cost of debt into weight of debt. बेटा कॉस्ट ऑफ इक्विटी कितना है? 25.04%। वेट कितना है सर? 27,60,000 है। टोटल वेट है 81,60,000, कर लीजिए अपने हिसाब से calculate. Plus cost of debt, अब यहां पर देखना कॉस्ट ऑफ डेट थोड़ा अलग है। कॉस्ट ऑफ डेट कितना रहेगा? 12 into one minus point four into चौपन lakh divided by eighty one lakh sixty thousand. Twenty five point zero four into twenty two seven six, thirteen point two three percent. Check कर लेना, थर्टीन पॉइंट टू थ्री है ना, एल क्रॉस चेक।
13.23%। सो इस टाइप से क्वेश्चन आते हैं। अभी मैं आपको ना तीन और दो और क्वेश्चन करवाता हूँ। एक तो ये फुल फ्लेजेड क्वेश्चन हो गया, एक क्वेश्चन करवाता हूँ जिसमें एन आई एन ओ आई दोनों पूछा है, और एक क्वेश्चन बाय बैक वाला करवाता हूँ। तो तीन क्वेश्चन और करवाएंगे, करेंगे। आई होप यहाँ तक आपने कवर कर लिया होगा। अब कुछ बचा नहीं है, अब सिर्फ दो क्वेश्चन और करवाऊंगा मैं आपको। आइए ये वाला क्वेश्चन देखते हैं। एम एम और एन आई दोनों एक साथ आएंगे इसमें, मतलब एन आई एन ओ आई दोनों। ठीक। P company and Q company are identical in all respect including risk factor except for debt equity. Company P is having issued 10% debenture of 18 lakh. तो बेटा इसके अंदर जो कंपनी P है वो लिवर्ड कंपनी है, उसके अंदर कॉस्ट ऑफ डेट जो है, कॉस्ट ऑफ डेट कहो या इंटरेस्ट कह सकते हो, अभी हैंग हो रहा है, चल नहीं रहा है। तो बेटा इंटरेस्ट है दस टका और वैल्यू ऑफ डेट है 18 lakh. While the company Q is unlevered, company Q unlevered company है। Both the company earns 20% before interest and tax on their asset. बेटा दोनों कंपनी का EBIT 20 टका उनके टोटल एसेट्स का। तो बेटा टोटल एसेट 30 लाख और उसका 20% है 6 लाख, 6 लाख रुपए इन कंपनीज का EBIT है, कोई शक नहीं। अज्यूम टैक्स रेट 50%, बेटा टैक्स रेट आपको बोला 50 टका। Capitalisation rate of all equity company, बेटा आपको के ही दे रखा है ऑल इक्विटी कंपनी यानी क्यू लिमिटेड का। Calculate the value of P limited and Q limited using NI approach and NOI approach. बेटा एनआई अप्रोच बोला मतलब चार फॉर्मूला है जो मैंने आपको बताया था, वो स्ट्रेट अवे लगाना है, और एनओआई अप्रोच लगाने के लिए बोला मतलब पूरा का पूरा आपको कैलकुलेशन करना पड़ेगा जहां तक आपसे पूछा है। ठीक है, तो एक बार डेटा देख लो।
साइड में ही सॉल्व करवाऊंगा मैं, तो डेटा की जब देखने की ज़रूरत पड़ेगी तो हम देखते रहेंगे। सबसे पहले इसका पार्ट ए सॉल्व करते हैं, net income approach, net income approach. ठीक है, नेट इनकम अप्रोच। सबसे पहला फॉर्मूला हम बोलेंगे value of debt into cost of debt is equals to interest. Value of debt कितना बोला है इन्होंने, 18 लाख। कॉस्ट ऑफ डेट कितना है यहाँ पर, 10%, तो इंटरेस्ट कितना हो जाएगा, 1,80,000। ठीक है, फिर हम बोलेंगे value of equity into cost of equity is equals to E A T. Value of equity तो मालूम नहीं, कॉस्ट ऑफ इक्विटी मालूम है मेरे को कितना। एक मिनट, अपन ना दोनों फॉर्म के लिए निकालते हैं, टेबल बनाते हैं। यहाँ पे हैंग हो रहा है, चल नहीं रहा है, just give me 2 minutes, refresh करते हैं।
I get slightly better है। अभी हम एन आई अप्रोच एक टेबल ही बना लेते हैं, पर्टिकुलर एक बना लेते हैं, पी लिमिटेड क्यू लिमिटेड, ठीक है। दोनों फर्म आइडेंटिकल है, दोनों फर्म आइडेंटिकल है और दोनों का ईबीआईटी छः छः लाख है। एन आई अप्रोच कर रहा हूँ ना, छः लाख छः लाख। यहाँ पर वैल्यू ऑफ डेट कितना है पी लिमिटेड में, यहाँ पर तो जीरो है और पी लिमिटेड में है अठारह लाख रुपए वैल्यू ऑफ डेट। अब एक काम करते हैं, वैल्यू ऑफ इक्विटी भी निकाल लेते हैं। बेटा वैल्यू ऑफ इक्विटी निकालते हैं, कैसे निकलेगा value of equity? EBIT minus interest into one minus tax, that is EAT divided by K. तो सर ईबीआईटी कितना आएगा, यहाँ पर फॉर्मूला यूज कर रहा हूँ, EBIT minus interest into one minus tax divided by K. EBIT कितना है ज़रा चेक करिएगा, छः लाख माइनस इंटरेस्ट, ये कंपनी में तो डेट है ही नहीं तो जीरो, टैक्स रेट कितना दे रखा है पचास परसेंट डिवाइडेड बाय पंद्रह परसेंट। तो बताइए मुझे वैल्यू ऑफ इक्विटी कितना आ जाएगा, छः लाख तीन लाख तीन लाख डिवाइडेड बाय पंद्रह परसेंट, ट्वेंटी लाख। और वही कैलकुलेशन यहाँ पर देखना, छः लाख माइनस इंटरेस्ट रेट दस परसेंट, टैक्स कितना है फोर्टीन लाख, और वैल्यू ऑफ फर्म कितना हो जाएगा, value of debt plus value of equity बत्तीस लाख बीस लाख। ये समझा?
ठीक है, तो बेटा नेट इनकम अप्रोच में मैंने क्या किया, वैल्यू ऑफ डेट निकाला, वैल्यू ऑफ इक्विटी, उससे वैल्यू ऑफ फर्म आ गया। वैल्यू ऑफ डेट इसका अठारह लाख दे रखा था, इसका जीरो था। वैल्यू ऑफ इक्विटी कैसे निकाला, वैल्यू ऑफ इक्विटी निकालना कौन सा मुश्किल है, E A T divided by K E. बस यहाँ पर इन्होंने इंस्टीट्यूट ने क्या किया है, दोनों का के ई सेम रखा है, यहाँ पर पंद्रह परसेंट और यहाँ पर पंद्रह percent, which is quite logical. आप बोलेंगे लॉजिकल क्यों है बेटा, मैंने आप लोगों को बताया था कि नेट इनकम अप्रोच में के ई कांस्टेंट ही रहता है, तो वहाँ पे ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है। वो तो एन ओ आई अप्रोच में बदलता है, तो एन आई अप्रोच में के ई कांस्टेंट है, सोचने की ज़रूरत नहीं है। एक सिंगल भी दिया है तो भी उसको मान लेंगे कि वो कांस्टेंट है, सेम है। अब इसी को एन ओ आई अप्रोच से सॉल्व करेंगे, सेम क्वेश्चन को एन ओ आई अप्रोच से सॉल्व करेंगे। सबसे पहले स्टेप वन, एनओआई अप्रोच मतलब MM Approach, मुझे दोनों फर्म की वैल्यू निकालनी है, स्टेप फोर तक पहुंचना है। सबसे पहले फाइंड ईबीआईटी, फाइंड ईबीआईटी, ये तो आप जानते हैं कितना है, कुछ तो तकलीफ है लैपटॉप में। ईबीआईटी। दूसरा, दूसरा value of equity of unlevered company. बेटा value of equity of unlevered company कैसे निकलेगा, value of equity of unlevered company into cost of equity of unlevered company is equals to EAT. Value of equity of unlevered company is equals to EBIT minus interest into 1 minus tax. Next, value of equity of unlevered company is equals to value of unlevered company is equals to 20 lakh, and value of geared company is equals to value of ungeared company plus tax benefit. Ungeared company की वैल्यू कितनी, 20 लाख। टैक्स बेनिफिट कितना है, टैक्स बेनिफिट यानी कि आपका डेट, डेट कितना था बेटा इस क्वेश्चन में, अठारह lakh into tax rate, tax rate था पचास परसेंट, तो ये है आंसर। तो अनलीवर्ड कंपनी की तो एन आई एन ओ आई दोनों के हिसाब से 20-20 लाख ही आ रहा है, पर नेट इनकम के हिसाब से 32 लाख आ रहा है अनलीवर्ड कंपनी पी का, और 29 लाख आ रहा है एनओआई अप्रोच के हिसाब से। ठीक है, तो चलिए मैंने आपको ये भी अप्रोच सिखा दिया। अब एक लास्ट क्वेश्चन करते हैं जो इस बार की, अ, आरटीपी में पूछा है, लगभग लगभग सेम ही वैल्यूज यूज करी है उन्होंने। ये वाला क्वेश्चन स्टॉप गो लिमिटेड का, नाइस क्वेश्चन इट इज। देखिएगा क्वेश्चन नंबर 5.24, जिनके पास ये क्वेश्चन नहीं है वो स्क्रीनशॉट ले ले इसका। Stopgo limited is an all equity finance company is considering the repurchase of 200 lakh equity and to replace it with 15% debenture of same amount. वापस पढ़ना, स्टॉपगो लिमिटेड एक ऑल इक्विटी फर्म है यानी अनलीवर्ड कंपनी। तो Stopgo limited all equity finance company is considering the repurchase of 200 lakh equity and to replace it with 15% debenture. यानी क्या बोल रहे हैं, अब भैया हम ना बायबैक करेंगे 200 लाख के इक्विटी का, लेकिन ये पैसा कहां से आएगा बायबैक के लिए? तो हम डिबेंचर इशू करेंगे 15% की रेट से, यानी 200 लाख के ऊपर 15% कितना हो गया, 30 लाख हो गया। पर बात समझिए बेटा, ये कंपनी जो है पहले अनलीवर्ड कंपनी थी और बाद में लिवर्ड कंपनी बन गई। पहले आपको दो कंपनी दे रहा था मैं, पी लिमिटेड दे रहा था, क्यू लिमिटेड दे रहा था, पर अब यहां पर एक ही कंपनी जो पहले अनलीवर्ड थी अब, अ, लिवर्ड बन रही है। Stopgo Limited, an all equity company, is considering the repurchase of 200 lakh equity and to replace it with 15% debenture of the same amount, मतलब 200 लाख के डिबेंचर आ रहे हैं। The market value of the company is 1140। बेटा अभी कंपनी की वैल्यू कितनी है, 1140। बेटा अभी कंपनी की वैल्यू मतलब अनलीवर्ड कंपनी की वैल्यू, और आप जानते हैं बेटा जो अनलीवर्ड कंपनी की वैल्यू है वही अनलीवर्ड कंपनी के इक्विटी की वैल्यू है। तो कहना है इसे वैल्यू ऑफ अनलीवर्ड कंपनी 1140 बोल रखा है, इसका मतलब value of equity of unlevered company भी उतना ही है। Cost of capital is 20%। बेटा एक जरा बात सोचना, अनलीवर्ड कंपनी का जो कॉस्ट ऑफ कैपिटल रहेगा वो क्या केई के बराबर ही आएगा? क्यों सर? क्योंकि बेटा मैं केई इंटू वेट करूंगा plus KD into weight करूंगा। लेट से बेटा ये 20% दे रखा है, यहां पर इक्विटी का वेट 100% है, मतलब क्या केई भी 20% ही होगा। बेटा केई अगर 20% है तभी तो जाके केओ भी 20% आएगा। क्यों? क्योंकि ये तो जीरो ही है, डेट तो है ही नहीं अनलीवर्ड कंपनी में। सो आई रिपीट, जो अनलीवर्ड कंपनी के इक्विटी की वैल्यू है वही अनलीवर्ड कंपनी की वैल्यू है, जो केई है अनलीवर्ड कंपनी का वही केओ है अनलीवर्ड कंपनी का। तो आप इसे केई बोलो केओ बोलो ऑफ अनलीवर्ड कंपनी एक ही बात है। Its earning before interest and tax are expected to remain constant. ये बोल रहे हैं आपका ईबीआईटी सेम रहेगा, बट सवाल ये कि ईबीआईटी है कितना पता नहीं। It is, uh, its entire earning are distributed as dividend. Applicable tax rate is 30%. आप लोगों को क्या बोल रहा है, you are required to calculate the impact of the following on account of change in. बेटा आपको मार्केट वैल्यू ऑफ कंपनी बताना है, कॉस्ट ऑफ कैपिटल बताना है, कॉस्ट ऑफ इक्विटी बताना है। इन शॉर्ट आपको पूरे 7 स्टेप लगाने रहेंगे, यहाँ पे 8 स्टेप लगाने रहेंगे विद 30% टैक्स रेट। तो अब देखो इस क्वेश्चन में क्या है, एक ही कंपनी जो पहले अनलीवर्ड थी बाद में लीवर्ड हो रही है, लेकिन इस कंपनी के अंदर, इस क्वेश्चन के अंदर हमको ईबीआईटी दिया नहीं है। अब हम कोशिश करेंगे ईबीआईटी फाइंड करने की। क्या क्यों नहीं रहा है? हम्म। अभी कुछ कंक्लूजन्स हैं। जो अनलीवर्ड कंपनी होती है उसका जो केई होता है वो उसका केओ होता है, जो उसकी वैल्यू ऑफ इक्विटी रहती है वही उसका ओवरऑल वैल्यू रहता है। ये हमको समझ में आता है क्यों? क्योंकि इक्विटी की जो कॉस्ट है इनटू उसका वेट 100% है, तो बेटा केओ भी उतना ही आएगा जितना केई है। एवरेज के अंदर एवरेज लेना है मुझको, केओ मतलब एवरेज लेना है, बट एवरेज के लिए कोई दूसरा एलिमेंट है ही नहीं। दूसरी चीज, इस क्वेश्चन में अनलीवर्ड कंपनी ही लीवर्ड बनी है बायबैक के थ्रू।
मुझे तो ज़्यादा नहीं सोचना है, मुझे मेरे 8 स्टेप फॉलो करने हैं। सबसे पहला फाइंड EBIT, तो यहाँ पर EBIT दिया नहीं है, calculation to find EBIT। EBIT के लिए मेरे को कुछ दे नहीं रखा है, पर मेरे को एक चीज़ दे रखी है बेटा, value of equity of unlevered company into cost of equity of unlevered company is equals to EAT। Step 2, value of equity कितनी दे रखी है, 1140। सर वो तो फर्म की वैल्यू दे रखी है। अरे बेटा अनलीवर्ड फर्म की जो वैल्यू रहती है वही तो इक्विटी की वैल्यू रहती है उस फर्म की, into cost of equity. Sir cost of equity भी नहीं दिया है, मैंने बोला अरे दिया है आपको, कॉस्ट ऑफ इक्विटी 20% है। सर ये तो कॉस्ट ओवरऑल है। बेटा मैंने अभी आपको बताया जो ओवरऑल कॉस्ट ऑफ कैपिटल है अनलीवर्ड कंपनी का वही उसका कॉस्ट ऑफ इक्विटी रहता है, is equals to EAT। EAT कैसे निकलता है, EBIT माइनस इंटरेस्ट जो कि इस केस में जीरो आएगा, इंटू वन माइनस टैक्स। कितना होगा ये 228 is equals to EBIT minus 0 into 0.7. Therefore EBIT is equals to 325.17. बात समझा। अब अगला स्टेप मैं बोलूंगा value of equity of unlevered company is equals to value of unlevered company is equals to 1140। अब next value of geared company is equals to value of ungeared company plus tax benefit. बेटा अनगियर्ड कंपनी की वैल्यू 1140, टैक्स बेनिफिट कितना मिलेगा? बेटा आप 200 लाख के डिबेंचर्स लाने वाले हैं और 30 टका टैक्स रेट है, तो क्या ये 1200 हो गया? Next value of geared company is equals to value of equity of geared company plus value of debt. 1200 is equals to value of equity of geared company plus debt की वैल्यू 200 है, तो कहना है से value of equity of geared company is equals to 1000। Next KEG निकालेंगे, value of equity of geared company into cost of equity of geared company is equals to EAT। Therefore 1000 into KEG is equals to EBIT। EBIT कितना है 325.17 minus interest 30 into 1 minus 0.3. Therefore KEG is equals to 20.66% आगे केओ निकालते हैं। वैसे निकालने की जरूरत नहीं, केओ ऑफ अनलीवर्ड कंपनी हमें पता है वो कितना आएगा बेटा, वो उतना ही आएगा जितना केई था अनलीवर्ड कंपनी का। कितना दे रखा था, बीस टका, वही आने वाला है। फिर भी निकाल लेता हूँ फॉर्मेलिटी के लिए। Twenty percent into hundred percent plus zero, कैसे किया? Cost of equity of ungeared company into weight of equity plus cost of debt into weight of debt. But unlevered company ये लिखने का सेंस भी नहीं बनता है, इसलिए मैं लिख के हमेशा काटता हूँ। Is equals to twenty percent. अब हम निकालेंगे KO of levered company, cost of equity into weight of equity plus cost of debt into weight of debt. Twenty point six six percent, weight कितना है एक हज़ार बारह सौ में से, plus debt, cost of debt कितना है बेटा, fifteen into one minus tax, twenty point six six into एक हज़ार डिवाइडेड बाय बारह सौ, पंद्रह इंटू पॉइंट सेवन, टोटल आ जाएगा एटीन पॉइंट नाइन सिक्स परसेंट। ठीक, okay so dear students, I hope you must have understood this. कुछ स्टूडेंट्स का था कि भैया सर ये रह गया था हमारा करना, तो लो मैंने करवा दिया, ये क्वेश्चन करवा दिया। ये क्वेश्चन एग्जैक्टली सिमिलर है बेटा, J limited all equity finance company with the market value of twenty five lakh, cost of equity twenty one percent. तो बेटा ये देखो आप लोगों को वैल्यू ऑफ फर्म दे रखी है अनलीवर्ड कंपनी की, यही इक्विटी की वैल्यू रहेगी अनलीवर्ड कंपनी में। के ई दे रखा है, यही के ओ रहेगा उसका। कंपनी बायबैक कर रही है पाँच लाख रुपए के आप लोगों के शेयर्स, पंद्रह परसेंट परपेचुअल डेट रेस करेगी, टैक्स रेट थर्टी परसेंट है। हम इसको रफली भी सॉल्व कर सकते हैं। आप देखिए वैल्यू ऑफ अनलीवर्ड फर्म कितना है, बिफोर बायबैक अनलीवर्ड फर्म है twenty five lakh. Value of geared firm कैसे निकलेगा, value of ungeared firm twenty five lakh plus tax benefit. Tax benefit कैसे निकलेगा, ये पाँच लाख के डेट पर तीस परसेंट, एक लाख पचास हज़ार, क्या ये twenty six lakh fifty thousand हो गया? वो twenty six lakh fifty thousand हो गया। फिर क्या बोला, कॉस्ट ऑफ इक्विटी निकालने के लिए बहुत सिंपल है बेटा। अगर मान लो गियर्ड फर्म की वैल्यू twenty six lakh fifty thousand है, is equals to value of debt plus value of equity. इसमें से डेट की वैल्यू अगर पाँच लाख है तो क्या इक्विटी की वैल्यू twenty one lakh fifty thousand है? Value of equity of geared firm into cost of equity of geared firm is equals to E A T. E A T कैसे निकलेगा, सबसे पहले आपको ई बी I T निकालना पड़ेगा, तो यहाँ पर ई बी I T निकालना पड़ेगा आपको। ई बी I T कितना आएगा, कोई बता सकता है मुझे? कैलकुलेट करिए ई बी I T कितना आएगा। आ, आप लोगों का ई बी I T आएगा, देखो मैं बता देता हूँ, पच्चीस lakh into twenty one percent is equals to E B I T minus eight zero one minus point three, seven lakh fifty thousand आएगा। कैलकुलेट कर लेना। तो मैं आपको ये बोल रहा था value of equity into cost of equity is equals to E B I T seven lakh fifty thousand minus interest पाँच लाख पे पंद्रह परसेंट पिचहत्तर हज़ार, one minus tax, twenty one point nine seven percent आ रहा है, ये रहा twenty one point nine seven. अब आपको डब्ल्यू सी सी निकालना है। डब्ल्यू सी सी निकालना भी इजी टास्क है। डब्ल्यू सी सी कैसे निकलेगा मैं बता देता हूँ। कॉस्ट ऑफ इक्विटी कितना है आपका सर, twenty one point nine eight. Weight कितना है, twenty one lakh fifty thousand divided by twenty six lakh fifty thousand plus cost of debt कितना है, पंद्रह परसेंट का सत्तर परसेंट लेना पड़ेगा, पंद्रह मतलब टेन पॉइंट फाइव परसेंट होगा, into five lakh divided by twenty six lakh fifty thousand. बताइए कितना आएगा, twenty one point nine eight into twenty one lakh fifty thousand divide twenty six lakh fifty thousand plus ten point five into five lakh divided by twenty six lakh ये आ जाएगा 19.81%, ये रहा। तो इस तरीके से आप सारे क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। इससे प्रीवियस क्वेश्चन भी बिल्कुल सेम है बेटा। इससे प्रीवियस वाला क्वेश्चन तो इनफैक्ट ईजी है। यहाँ पर दो कंपनी दे रखी है आपको, यही सेवन स्टेप फॉर्मूला अप्लाई करना, आपका सारा आंसर आ जाएगा। ये भी सिंपल है, यहाँ पे तो दो कंपनी, बायबैक का भी इशू नहीं। ये करवा दिया बेटा। यहाँ पर भी देखना, ये भी बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है। P limited Q limited are identical in all respect. इसके अंदर क्या बोलते हैं, क्यू लिमिटेड कैपिटल स्ट्रक्चर में, क्यू लिमिटेड के कैपिटल स्ट्रक्चर में डेट है आठ लाख का नौ परसेंट के हिसाब से। Both the firm have same earning before interest and tax two lakh sixty thousand and capitalization. Assume corporate tax thirty percent, calculate the value of this firm. बेटा आपको चौथे स्टेप तक कैलकुलेट करना है, होल्ड करिए प्लीज। कुछ तो सीरियस इशू है लैपटॉप में। हाँ मैं आपको बोल रहा था ये वाला क्वेश्चन, ये तो और ज़्यादा सिंपल है। दो कंपनी है, एक है पी लिमिटेड, एक है Q limited. P limited unlevered company है and does not use debt in its capital structure. Q limited के पास आठ लाख का डेट है नौ परसेंट के हिसाब से कैपिटल स्ट्रक्चर में। दोनों का ईबीआईटी दो लाख साठ हज़ार है, टैक्स रेट है थर्टी परसेंट, दोनों फर्म्स की वैल्यू निकालनी है and capitalization rate is ten percent. तो बेटा दोनों firm, both the firm have earning before interest and tax दो लाख साठ हज़ार एंड कैपिटलाइजेशन रेट टेन परसेंट। तो ये फर्म का कैपिटलाइजेशन रेट के ओ बोल रहे हैं। अब आपको पता है कि यहाँ पर इसका के ओ दे रखा है, हम इसको के ई मानेंगे, हम इसको के ई मानेंगे, अभी मैंने आपको बताया। चलिए यहाँ पर थोड़ा सा इरेज कर देता हूँ डेटा। ये ना एक्चुअली इंस्टीट्यूट की एक प्रॉब्लम है, जहाँ पर इंटरप्रिटेशन वाले क्वेश्चन आते हैं आजकल इंस्टीट्यूट में गलती कर देती है, इनकम्प्लीट डेटा देने लग गई है।
हाँ, सिस्टम हैंग हो गया। ठीक है, चलिए यहाँ पर देखते हैं। सबसे पहले हम पी लिमिटेड स्टार्ट करेंगे। Value of equity of P limited. P limited की इक्विटी की वैल्यू कैसे निकलेगी बेटा? ईबीआईटी सबसे पहले बताया मेरे को कितना है, ईबीआईटी 2,60,000 है। फिर बोलूँगा value of equity of unlevered company into cost of equity of unlevered company is equals to EBIT minus interest into 1 minus tax. तो कॉस्ट तो आपको दे रखा है 10%, EBIT 2,60,000 माइनस इंटरेस्ट तो है नहीं, टैक्स है 30%। Value of equity of unlevered company is equals to 18,20,000. अब हम बोलेंगे value of unlevered company will also be equals to 18,20,000. फिर बाद में हम बोलेंगे value of geared company is equals to 18,20,000 plus tax benefit. Tax benefit कितना मिलेगा? 8 लाख के ऊपर 30%, 20,60,000। अब देखो यार, क्वेश्चन सिंपल था, इसमें मेरे को यहाँ पर टैक्स बेनिफिट देखे, सॉरी मैं क्या बोल रहा, टैक्स बेनिफिट के बारे में भी दे रखा था, 8 लाख का 30%, ईबीआईटी भी दे रखा था, ठीक है, आगे की भी कहानी निकाल सकते थे। इन्होंने बस मुझे बोला वैल्यू ऑफ दिस फर्म, लेकिन इन्होंने एक चीज़ देखो क्या बोली, both the firm have earning before interest and tax and capitalisation rate. ये कौन सा कैपिटलाइजेशन रेट है ये समझ में नहीं आ रहा। ये केओ है क्या? अगर बेटा केओ बोल रहा।